हेलो दोस्तों जोहार, जहारखंड अकैडमी कॉंसिल 2022 के एक्जाम में जो पूछावा कोश्चन है, बिजनस मैथेमेटिक्स का, कॉमर्स के स्टुडेन के लिए बिजनस मैथेमेटिक्स एक सब्जिक्ट होता है, और इसमें जो पूछावा कोश्चन है, उसका पूरा इसके एक्जाम में, और हम लोग एक सीरीज लेकर आएं, जिसमें जहारखंड अकैडमी कॉंसिल जो क्लास 11 और क्लास 12 का एक्जामिनिशन ले रही है, उसमें जितने कोश्चन पूछे गए हैं, प्रिवियस के सारे कोश्चन का सॉलूशन इसमें मिलेगा आपको, इस चैनल से पहले पहुंचे और सबको अपने कॉपी में, नोट डाउन करते चले जाएगा, इससे एक आइडिया आपको लगेगा, यह जो सॉलूशन लेने का मेन का रीजन है, वो एक को आइडिया डेवलप करना है, कि कि किस चाप्टर से किस तरह का कुश्चन पूछा जा सकता है, एक स्टैटिजी बना सकते पढ़ने का, पढ़ने के लिए प्रिपेशन योजना बनाने के लिए, प्लाइन बनाने का काम में काम देगा, कि किस चाप्टर से किस तरह का कुश्चन पूछा जा सकता है, कौन-कौन सा टॉपिक हमने पढ़ा, और कौन-कौन सा टॉपिक ऐसा ह जो चुट गया जो टॉपिक चुट जाएगा उसको आप अपने अच्छे तरीके से तियारी कर सकते हैं तो चली इस सिलसिले में हम ज्यादा समय ना लेते हुए आप आगे बढ़ते हैं यह है बिजनस मैथमेटिक्स एन्वाल इंटरमेटेट एक्जामिशन टूज़न टूज पूछा जाएगा साति इस सात सब्जेक्टिव भी पूछा जाएगा इस पार जो पैटर्ण है वही हैं में लग होगा अब बोल दिया गए बिजनस मैथमेटिक्स यह औपसनल नमबर 20 यह आपके आपके इपस न्स्टरक्सिन रहते हैं जो आप पहले से भी जानते हैं क्योंकि आपने क्लास 11 का एक्जाम लिख चुके हैं तो आपको मालूम है क्यों बोलता है सावधानी पूर्वक सभी विवरन OMR उत्तर पत्रक में भरें आपको सावधानी से सारा डिटेल OMR सीट में भर लेना चाहिए ब्लू बॉल पेन का यूज होना चाहिए या ब्लैक बॉल पेन का यूज होना चाहिए जेल पेन का यूज नहीं होना चाहिए अगर आपने OMR सही तरीके से नहीं भरा है तो OMR चेक नहीं होगा उसे रिजेक्ट कर दिया जाएगा और आपका रिजर्ट नहीं आएगा आपका रिजर्ट में दिखेगा पिंडिंग तो ये गलती ना करें अगर ये गलती कर दिये तो आप बरबाद हो जाओगे एक साल के लिए एक साल आपका पूरा लैप्स कर जाएगा इसलिए और हर कोशन एक नमर कर रहता है तो आपको ये धियान देने के ज़रते हैं चलिए कोशन नमर 1 से शुरू करते हैं और ये हम लोग बिजनस मैथमेटिक्स कर ले करा रहे है हम लोग जो सॉलूसन ले कर रहे है वो बिजनस मैथमेटिक्स कर ले कर रहे है और देखिए पहला नमर 1 का कुश्चन का अंसर क्या होगा तो हम लोग solve करके भी आपको बताते चल जाएंगे कि question number one का answer क्या होना चीए बोलता है 70 K और 100 are in AP then value of k अगर 70 K और 100 AP में तो K का value क्या हो बता है AP कैसे test करते हैं AP test करने के लिए क्या करना चीए था AP test करने के लिए आप करते थे T2 minus T1 second term में first term को minus करेंगे T2 minus T1 second term में first term को minus करेंगे और third term में second term को minus करेंगे अगर ऐसा करेंगे और यह बराबर आजाएगा तो मानेंगे कि AP में है तो यहाँ साफ लिखा है कि AP में है हमको test नहीं करना हमको बोला AP में है तो अगर AP में है तो इस condition में set बैठना चीए वो AP में होने के लिए क्या है second term में first term को minus करेंगे दूसरे पद में पहले पद को घटाना और तीसरे पद में दूसरे पद को घटाएंगे तो दोनों का जो difference होगा वो difference बराबर आजाए तो यहाँ पोड़ा AP में है हम एक confirm है कि AP में है के इधर है और minus के इधर आजाएगा तो जाएगा प्लस के बराबर hundred इधर है और यह minus दो धर होगा प्लस hundred sorry plus seventy इधर चला जाएगा तो यह hundred इधर है minus seventy इधर plus seventy यह हो जाएगा two के बराबर क्या हो जाएगा 170 तो के बराबर क्या हो जाएगा एक सो सतर में दो से भागा दे दिए, कितना आता है? आठ दूनी, सॉला, पचांसी 85 इसका आंसर हैगा 85 तो देखते हैं 85 किधर है? किस में लिखा वाए? तो बताए 85 आपका second answer में तो second answer सही होगा यहनि first का question का हम लोगों ने solution दिया है उसका आंसर 85 आया है तो पहले का option 85 बिल्कुल सही है दोस्तों अगर maths में अच्छा marks लाना है तो part A के 3-4 chapter के उपर command करके रखे और खास करके पिछले बार जो था अगर आप objective के उपर command करके छोटे-छोटे question बनाना से गया फॉर्मूला आपको पता हो गया तो आपको mathematics में दिक्कत नहीं होगा business mathematics में दिक्कत नहीं होगा चलिए दोस्तों next question की तरब चलते है next question क्या बोलता है question में 2 question में 2 में क्या बोड़ा है कि how many terms are there in AP देखे ये कुछ लिखावा है चुकिए जिस बच्चे का से question paper लिया गया वह बच्चा solution किया होता तो उसको ignore करते रहे है ये जो इस side में लिखावा है calculations ये बच्चे ने अपने examination में solve किया था बड़ मैं सई से solve करके देद रहा हूँ बोलता है कि इस में कितने term आएंगे अगर ये series एक वह series अगर है एक, तीन, पांच, साथ इस तरह से बढ़ते जाएगा तो 99 लाने में कितना संख्या आएगा जैसे तीसरे नमबर में कितना है पांच आए, चौथे नमबर में साथ आए तो इस तरह से 99 कितने नमबर में आएगा कितने नमबर में आएगा इसका मतलब यहां पर A दिया हो है 1, D बराबर था common difference. देखे तो AP में है कि GP में है? तो ये AP में है, सिरीज देखने से लग रहा है नशनके हैं. क्यों? क्योंकि इसके बीच का difference और इसके बीच का difference बराबर है, तो AP में है, n बराबर missing है अपने पास तो n कैसे निकालेंगा तो tn का formula लगा दीज़े तो tn बराबर क्या होता है a plus n minus 1 into d a बराबर कितना अपने पास है 1 plus n तो नहीं है missing है minus 1 minus क्या होगा 1 हो जाएगा n minus 1 और d बराबर हमारा कितना difference है तो tn बराबर 2 है लेकिन tn बराबर मिरे पास दिया है 99 चलिए अब 99 बराबर 1 plus यहां 2 को n से करेंगा तो 2 n आजाएगा 2 को minus से करेंगा तो minus 2 आजाएगा अब इसको किजे 99 99 अब देखिए यहां पे क्या बचेगा बराबर 2 n यहां पे है और minus 2 में चला जाएगा तो minus 1 बचेगा minus 1 को इधर करेंगे तो बताए यह minus 1 इधर पलस हो जाएगा तो होजाएगा 100 99 और यह और फिर्ञाव प्लस होगा तो 100 हो जाएगा, 100 पराबर 2n हो जाएगा तो इसलिए n पराबर क्या होगा 100 बाइ 2 अन्य पराबर कितना हैगा 50, n पराबर कितना हैगा 50, तो देखे हैं 50 किसमें है जैसमें 50 होगा वही सही ऐंसर होगा दीए थर्ड कोश्चन क्या बोलता है बोलता है कि अगर किसी AP में 7, 14 और 21 है तो उसका पंदरहवा पद क्या होगा अनि कोई अगर टर्म ऐसे जा रहा है 7, 14, 21 करके जा रहा है तो इसका पंदरह पद 15 आइटम में क्या होगा जैसे तीसरे नमबर पर 21 है उस तरफ 15 हुए नमबर पर क्या आएगा इसका मतलब है यहाँ TN का फर्मुला लगाए तो TN बराबर क्या होता है A पलस N माइनस 1 और इंटू D TN निकालना है A दिया वा A बराबर 7 पहला पत 7 पलस N बराबर कितना है 15, 15 हुआ संख्या निकालना है 907 कितना होता है 105 907 कितना होता है 105 नि यह सीरीज अगर इसी तरह से बढ़ता चला गया तो 15 संख्या इस सीरीज की क्या कलाएगी 105 होगी सीरीज की 15 संख्या क्या होगी बच्चा लो 15 संख्या इस सीरीज की कितने कलाएगी 105 कलाएगी तो देखिए 105 किस में है 105 जेट नमबर में तो इसका थर्ड नमबर का अंसर बिल्कुल सही होगा चली चलते हैं दोस्तों आगे फोर्ट कोश्चन की तरफ कोश्चन प्वोर में क्या पोड़ा है देखिए कोश्चन प्वोर में पोड़ा है कि find the sum of following AP इस AP का sum निकालना है तो दिखिए SN के लिए दिया वाब के पास इसके बीच में आपको क्या निकल जागा इसके बीच में डी निकल जागा difference निकल जागा 5 का difference है 2 7 5 5 7 और 5 12 तो ए बरावर अपने पास दिया भाई इसमें ए बरावर अपने पास कितना दिया है दोस्तों 2 दिया है D बरावर कितना दिया है दोस्तों 5 दिया है और N बरावर कितना दिया है 12 दिया है और यह दिया है और आपको SN निकालना है दोस्तों तैसे कैसे निकलेगा तो एसन बरावर होता है n by 2 into 2a plus n minus 1 into d देखिए n बरावर क्या दिया दोस्तो 12 बटा 2 into 2a बरावर कितना है 2 plus n n बरावर क्या है दोस्तो 12 minus 1 d बरावर क्या है 5 इसको solve कर देंगे तो अपने आप आ जाएगा answer तो हो जाता है n by 2 into 2 दो दूनी 4 plus 12 में एक जाएगा तो 11 11 को 5 से मेडिप्रा कर देंगे दोस्तो तो 55 हो जाएगा अब 55 और 11 कितना आता है एक साथ आता है तो यहां पे एक और काम करेंगा हम लोग n by 2 into 55 और 11 55 और 9 sorry 11 नहीं 9 है तो 59 आता है तो 59 को डिवाइट करेंगे तो यह आजएगा sorry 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 n का value तो दिया भाई यहां पे 12 12 यहां हम लोग 12 भी छोड़ दिया भाई n का value कितना दिया दोस्तो 12 तो 12 से 6 मेर में कट जाएगा न यहां पे क्या आजएगा दोस्तों यहां आजएगा 6 तो 6 into 59 कर देंगे तो कितना ता है 6,9,54,5,6,35,35,35,35,35,4 देखते हैं दोस्तों 354 किसमे है तो first option में 354 है first option में क्या है 354 है सही answer इसका 354 होगा first answer होगा चलिए हम लोग next question की तरफ चलते है question 5 क्या बोड़ा है देखे क्या दिया है तो क्या बोड़ा है कि which term of the sequence 5,7,9,11 इस तरफ बढ़ते रहा है तो कितने नमबर में कितने संख्या में 27 है यह जानते है टी इन दिया हूँ है जैसे दूसरे नमबर में 7 आ रहा है तीसरे नमबर में 9 आ रहा है D, बताए TN आपके पास 27 दिया भाई, A बराबर आपके पास दिया है, 5 दिया है, प्लस N तो मीसिंग है, माइनस 1 और D कितना दिया है, कितने का डिफरेंस है, देखे तो, 2 का डिफरेंस है सब में, तो 27 बराबर 5 प्लस 2 को N से करेंगे, इसलिए यहां 24 आएगा, तो 2 N बराबर क्या हो जाएगा, 24 आजाएगा, तो N बराबर कितना हो जाएगा, 24 बटा दो करेंगे, कितना आजाएगा, 24 बटा दो करेंगे, तो कितना आजाएगा, 12 आजाएगा, तो 12 देखे किसमा अंसर है तो बोलता है 12 टर्म चौथे नमर में है 12 संख्या 12 टर्म आएगा दोस्तों अब हम लोग चलते हैं कोश्च नमर 6 की तरफ GP का टर्म पूछ रहा है दोस्तों क्या दिया जी पी के टर्म में बोलता है कि किसी जी पी का छठा पद निकाले 6 स्ख्स टर्म निकाले अगर वो जी पी का पहला पत तीन है दूसरा पद शे है तीसरा पद बारा है तो उसका छठा पत क्या होगा तो GP हम लोग जांते है multiply के form में आता है तो GP में बरावर कितना दिया है दोस्तों तीन और निकलता है GP में common ratio देखे आर कैसे निकलता है निकलने के लिए formula क्या है दोस्तों आर निकलने के लिए T2 बाई T1 T2 बाई T1 तो बताए T2 हमारा कितना है 6 बाटा 3 तो 2 हो जाएगा देखे दूगना बढ़े रहा सब यह 3 दूनी 6, 6 दूनी 12, 12 दूनी 24, 24 दूनी 48 से इस तरस बढ़ते जाएगा तार बरावर कितना निकल गए दोस्तों 2 और N बरावर अपने पास 6 दिया है और पूछ रहा है क्या 6 टम निकाल लिए तो TN निकालना है दोस्तो TN बरावर क्या होता है GP में A R पर पावर N-1 होता है दोस्तों GP में TN बरावर होता है A R पर पावर N-1 A बरावर 3 R पर टू पावर 6-1 कर देंगे तो दोस्तों आ जाएगा कितना 3 इंटू 2 पर पावर 5 हो जागा दोस्तों यह 96, 4 नूमर में है, तो 96 इसका सही जवाब होगा, अब हम लोग चलते हैं दोस्तों, 7 नूमर कुश्चन की तरफ, सारे कुश्चन को सॉल्ब करके देखिए, करके सारा कंटेंट और कॉंसेप्ट किलियर करते चले जाना है, तो 7 नूमर कुश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तो संघर्स जितना मजबूत होगा सफलता उतनी अच्छी मिलेगी, यह मान के चलना हैं दोस्तों, चलिए बुड़ा है कि 4 M और 9 R in GP, then M is क्या होगा, अगर यह GP में है, तो GP में टेस्टिंग के लिए क्या नियम है, GP में टेस्टिंग के लिए नियम हैं दोस्तों, T2 by T1, और बराबर T3 by T2, अगर यह बापस में बराबर हो गया तो समझे ए, तो GP में टो लिख दिया, यह GP में है तो इस ही में लगा देते हैं, तो T2 क्या है, M है, बटा T1 कितना है, 4 है, बराबर T3 कितना है, 9 है, और T2 कितना है, M, इसको क्रास कर दिजा, अगर यह GP में है तो ठीक ह कि इसका मतलब m² बराबर 9,46 तो बतbahnंे m² बराबर 36 हो गया, m² बराबर 36 को 6 के स्क्वएर कर सकते हैं न तो स्क्वेर कटगे, स्क्वेर कटगे, एम बराबर क्या जेगा, m बराबर 6 आ जा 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 देखिए टिया दोस्तों सम और पर्स और लो ट्री में तो जी पी में कैसे निकालते हैं आपको निकालना पांच में तो यह बराप्र प्रब्र्ण कुछ किस दानीडाओं साथ में बढ़ रहा है तो चार के फानीडाओं सिन टेर द्यविब नितर्म निकालना है क्या होता प्रद अगर जीवी की करें तो जीवी का टी अरपाफ हुन कर देंगे दोस्तों नकालेगा तो 4.400 का भेलू किया आएंगा? 4.16.64, चौनञार को 4 से करेंगे. 4 गुने, 4 गुने, 4 करेंगे पावर में, तो 4.16.64, 24.256, तो 256.256 को 2 से करें कितना हैंगा? 6 दूनी 12, 5 दूनी 10 रेके 11, 2 दूनी 4 रेक 5, 512. किसमें है 512 दूस्तों? पान्सों बारे इसमें कहां पर उप्शन है, कहीं मिस्टेक तो नहीं हिवा है, फिप्त फाइब, फर्स्ट फाइब नमबर निकालना है, फर्स्ट फाइब नमबर तो ये तो ठीक है, ये बराबर कितना है, टू है, ये बराबर टू हो गया, सॉरी, सम है, सम है, ऐसे निकालना था, यहां हम लोगो S N निकालना था, हम लोग T N निकाल दिये थे, चली कोई स्उने, T N भी सिख लिए आप, S N निकाल दिये, तो S N में आपको फर्मूला बताया गया होगा, कि यहां पे A बरवर कितना दिया है, A बरवर दिया है, दोस्तों, 2, R बरवर कितना दिया, तो R बरबर 4 दिया है और N बरबर कितना दिया है 5 दिया है तो आपको बताया गया था कि जब R का value X से ज़्यादा होगा तो formula SN का क्या लगता है SN बरबर क्या होगा GP में SN बरबर था A into R पर पाउर 1 N minus 1 और बटा R minus 1 यह होता है दोस्तों अगर R का value X से ज़्यादा होगा तो यह formula और अगर R का value X से कम होगा तो यह formula पलट जागा और into यहां 4 पर 5 5 कितना आ रहा है 4 पर 5 अभी हम लोग 4 पर 4 निकार रहे थे तो 512 आ रहा था और उसको फिर 4 से गुना करें कितना है दोस्तों 4 पर पाउर 5 2 चों के 8 8 चों के 32 ठीक है तो 4 पर पाउर 5 का value कितना है चार दुनी आठ 4 एक 4 और 2 6 4 दुनी आठ 4 एक 4 2048 के जगा 2047 लिख देंगे 47 क्यों क्योंकि 2048 आएगा उसमें घर जाएगा अब तीन से इसको काट यह दोस्तों कितना आता है 6 ती आठारा दो 20 आठ तीया 24 फिर कटने वाला नहीं है इसका तो कटे गए नहीं लगता है फरस्ट फाइब नमबर को अगर जोडना है सम उफरस्ट फाइब नमबर योग ज्याद किजिए तो ए बराबर दिया आर बराबर दिया है और अन बराबर दिया है आर का भी लोक से जादा है तारपर पावर आन आर मैनस वन A बराबर होगया 2 R बराबर आपका 4 4 पर पाउर N बराबर 5 ठीक है और माइनस 1 और यह आगया तिया कटेगा यह 2 बटा 3 आगया 2 इंट 2 हम लोगों का मिस्टेक यही हो रहा है दोस्तों 4 पर पाउर 5 का वेल्यू 1024 आता है 4 तो 4 चोके 16 16 चोके 64 64 चोके अब फिर उतना चोके 1024 आगा तो 1024 माइनस 1 कर देंगा नीचे आजाएगा 3 अब इसको कल्कुलेट केज़े तो 2 बाइ 3 इंट 2 1023 अब कल्कुलेट कर लिज़ेगा निकल जाएगा अपना वेल्यू कितना आता है तीन तीया नो एक बारा चार तीया बारा 341 है गा 341 को दो से किज़े तो 2 चार दुनी 8 तीन दुनी 6 682 इसका अंसर होगा 682 हम लोग कलती यहां कर रहे थे कि ज़्यादा मुटिप्राइ कर देते इसको 5 बार मुटिप्राइ 4 गुने 4 गुने 4 गुने 4 मतलब 4 चोके 164 चोके इंटू चोके कर देना है तो यह निकल जाएगा दोस्तों तो यह जबाब हो गया 682 सही जबाब है इसका तो देख लिजे इसको थोड़ा सा मुटिप्राइ में दिक्कत हो रहा था माplिप्राइ में बोग उलच गये थे मैट्स में माट्प्राइ गर फूल जए तो फस जाएंगे ध्यान देखे माट्प्राइ करना है दोस्तों माट्प्राइ में इंह फस नहाँ चलिए देखिए अब हमारे पास दिया है पहले टर्म दूसरा टम, तीसरा टम, चौतरा टम, एक infinite में, S infinite में, इसका sum निकालना, योग निकालना, तो कैसे निकालेंगे S infinite का, तो S infinite बरावर बताए क्या होगा, A by one minus r, A by one minus r, चलि निकाले, A बरावर कितना है, पहला term कितना है इसका, पहले टम 1 है बटा 1-R बरब बते T2 by T1 होगा ना तो T2 आपको 1 by 2 है और 1 में ये है तो 1 का से डिवाइट करेंगे सेम रह जाएगा तो 1 by 2 हो जाएगा तो ये हो जाएगा 1 by इसका LCM ले लिजे दोस्तों तो 2 तो 2-1 तो क्या जाएगा 1 by यह 2-1 को 1 by 2 लिख सकते हैं इसको प ऐगा अगला कूशन क्या दिया दोस्तों देखे बोड़ा है फिर आपके पास एक बटा गया है यहां पर एक इतना दिया है यह बराबर वन है यह बरबर क्या है वण है और आर पर क्या है 1 by 3 है और N बरावर क्या है? N बरावर कितना term का निकालना है? 3 term का निकालना है. तो आपको SN पूछ रहे थे, SN कैसे निकलेगा? बताएए. तो सबसे पहले बताए, R बरावर 1 by 3 है, ना, और R का value एक से कम है, और R का value एक से कम होता है, तो SN का formula हम आपको क्या बताए थे? SN का formula होता है, अगर GP में है तो, ये GP में है, ये AP में पहले ये test कर लिजए. तो बताए, जब सब पहले बताए, AP में कैसे test करते हैं? AP में test करते हैं T2 माइनस T1, बरावर T3 माइनस T2, यही ना test करते हैं. तो देखिए, क्या है, T2 में second time कितना है, 1 by 3 minus 1, बरावर 1 by 9 minus 1 by 3, ये कैसे test करके, LCM आएगा 3, तो देखिए 1 minus 3, और बरावर इसका LCM आता है 9, तो देखिए 1 minus 3, देखिए, क्या हैगा, minus 2 by 3, और ये आता है, minus 2 by 9, ये तो नहीं लज़र आ रहा है, ये AP में हैं नहीं, अब हम लोग क्या करते हैं इसको, इसी को हम लोग फिर GP में test करके देखते हैं, देखते हैं GP में test करके दोस्तों कि GP में कितना आता है, AP नहीं है, तो GP तो होगा, तो GP में क्या है, T2 by T1, बराबर T3 by T2, चलिए देखते हैं क्या है, तो T2 में हमारा कितना है, 1 by 3, बटा 1 हो जाता, बराबर T3 में कितना है, 1 by 9, बटा 1 by 3 हो जाता, चलिए LCM लेते हैं, ये तो कोई मतलब नहीं, 1 by 3 रह जाएगा, इधर क्या हैगा, 1 by 9 और ये पलट जाएगा ना, तो पलट जाएगा तो क्या होगा, 3 by 1 हो जाएगा, तो कटेगा तो क्या होगा, 3 तो 1 by 3 और बटा बर 1 by 3, इसका मतलब ये GP में हैं, और GP में हैं तो जान देजाए, GP में कैसे बनाएगे, तो A बराबर कितना दिया है, 1 और R बराबर कितना दिया है, 1 by 3 और N बराबर कितना दिया है, 3 दिया है, तो इसन बराबर क्या होगा, A into 1 minus R पर प़वर N और चाहता 1 minus R, A बराबर कितना है, 1 है, into 1 minus R बराबर 1 by 3 पर प़वर N कर दिजी, N तो पता नहीं, अच्छा स्वारी यह न पता है टीन टर्म का निकालना है नमबर थी कितने टर्म का निकालना है अगर चाहता है 1-1 by 3 अब इसको स्वाल किजिए कितना आता है ति 1 का कोई वैल्यू नहीं रहा ति यहां बचेगा 1-1 by 3 अब आते 1 का क्यू करेंगे तो 1 ही आएगा लेकिन यहा क्यू कर सकता है तो 3 का क्यू कितना आएगा देखें इसका पेंसिल थोड़ा पतला कर दिया जाए यह आएगा 1-1 by 1 का क्यू करेंगे तो वन ही आएगा 3 का क्यू करेंगे तो तिंटिय नौत यह 27 आजागा तो इसको 27 भी आप लिख सकते हैं तो 1 by 27 हो जाएगा पट्टा य यहां पे LCM कर देंगे तो आता है 27 यहां एका 27-1 बटा 27 और यहां निचे आएगा 2 बटा 3 है अगर इसको क्रॉस कर दें तो आज कितना आजागा आता 26 बटा 27 और इंटू यह पलट जाएगा तो 3 बटा 2 आएगा तो 2 से कटेगा 13 बार में और यह से कटेगा 9 बार में 13 लेकिन यही सिरीज कंटीनू रहेगा अगर आप लगातार जूड़े रहना चाहते हैं और सारे कोशन का अंसर आप लगातार जाना चाहते हैं सीखना चाहते हैं तो चैनल के साथ बने रहेगा और हम लोग जल्द ही इसका second part लेकर आएगे तो वेट करिए जल्द ही आपके स सामने इसका second part और बाकी जो तीस question है वो आपके सामने जल्द ही आने वाला है नमस्कार